Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 12th के flamingo बुक से Deep water स्टोरी पढ़ेंगे, जो कि विलियम ओ डगलस द्वारा लिखा गया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो कहानी है विलियम ओ डगलस के जर्नी के बारे में है, जो कि वो स्टोरी के माध्यम से बता रहे हैं कि किस तरीके से बचपन में उनके मन में पानी का भय बैठ गया था, उससे वो ओवरकम कैसे किए। जब ऑथर चार साल के थे तब से ही उनको पानी से डर लगना स्टार्ट हो गया था। और ये शुरू तब हुआ जब वो अपने पिताजी के साथ कैलिफोर्निया गए थे और वहाँ पे समुद्र के किनारे गए थे। जब समुद्र के किनारे वो थे तो जो समुद्र की लहरें थी वो लहरें इनको नॉक की और अपने साथ बहा के लेके चली गई। ये जो सिनेरियो था ये देख के उनके पिता जो हैं वो बहुत ज्यादा हंसना स्टार्ट कर दिए, लेकिन विलियम ओ डगलस इस इंसिडेंट से बहुत ज्यादा टेरिफाइड हो गए थे। उनके पिताजी इसलिए हंस रहे थे क्योंकि उन्हें पता था कि किसी प्रकार का कोई डेंजर नहीं है, क्योंकि वो किनारे पे रहते हैं। और यही एक्सपीरियंस उनको टेरिफाई करता है और पानी का डर जब वो चार साल के रहते हैं तब से उनके अंदर डेवलप हो जाता है। उसके बाद जब वो ग्यारह साल के होते हैं तो उनके साथ एक और घटना ऐसा घटित होता है जो कि उनके डर को और भी ज्यादा एक्सेलरेट कर देता है। यकीमा में एक स्विमिंग पूल रहता है, उस स्विमिंग पूल के पास ये रहते हैं क्योंकि ये स्विमिंग सीखना चाहते हैं। और एक दिन ऐसे ही क्या होता है कि एक बहुत हट्टा कट्टा लड़का उनके साथ एक बहुत खतरनाक प्रैंक करता है। वो उनको उठाता है और उस पुल के अंदर फेंक देता है और उस एरिया में फेंकता है जहाँ पे पानी का स्तर ज्यादा होता है। जब वो पानी में चले जाते हैं ऑथर, वो बहुत ज्यादा फ्राइटन हो जाते हैं, क्योंकि पानी की गहराई नौ फीट से ऊपर रहता है। और उस पानी में जाने के बाद ऑथर स्ट्रगल करने लगते हैं, वो कुछ पकड़ने का प्रयास करते हैं लेकिन पकड़ नहीं पाते हैं, वो पानी के अंदर डूबने लगते हैं। बहुत ज्यादा चिल्लाते हैं हेल्प के लिए, लेकिन कुछ होता नहीं है। जब पानी के अंदर डूब रहे होते हैं तो वो सोच रहे होते हैं कि जब मैं जमीन को टच करूंगा तो अपने पैर से बहुत तेजी से पुश करूंगा अपने आप को ऊपर के साइड और मैं पानी से बाहर निकल जाऊंगा। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। उनकी सांसें रुकने लगी, उनका हार्ट बीट स्लो होने लगा और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो पैरालाइज्ड हो गए हैं। वो सरेंडर कर गए कि चलो अब मृत्यु तो तय है। लेकिन बहुत सारी कोशिशों के बाद ऐसा विचार उनके मन में आया, क्योंकि वो निकल नहीं पा रहे थे। कभी निकल रहे थे तो आंख बस बाहर दिखाई दे रहा था, पूरा मुंडी बाहर नहीं आ रहा था। अथक प्रयासों के बाद उन्होंने सरेंडर किया कि अब मरना तो तय है। बेहोशी की हालत में रहते हैं और जब उनकी आंख खुलती है वो देखते हैं कि पुल के एक साइड में वो पड़े हुए हैं। लेकिन जो भय उनके अंदर व्याप्त हुआ इस डूबने के दौरान, वो कभी जाने वाला नहीं था। ये हमेशा इनको हॉन्ट करता था और कई साल तक ये हॉन्टिंग का प्रक्रिया चलता रहा। और इसके वजह से जो फ्यूचर एक्सपेडिशन के बारे में ये सोचते थे, स्विमिंग, फिशिंग और बहुत सारी एडवेंचरस चीजें करना चाहते थे, इस पानी के डर से वो कुछ नहीं कर पाए। वो कोलंबिया में मरीन लेक में गए थे जो कि न्यू हेमिस्फीयर में है, और वहां पे उन्होंने एंजॉय नहीं कर पाया, क्योंकि कारण ये था कि उनको पानी से भय था और उस भय के कारण वो थोड़ा सा भी उस जगह का आनंद नहीं उठा सके। फाइनली उन्होंने डिसाइड किया कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं इस डर पे विजय प्राप्त कर लूँगा। उसके बाद उन्होंने मन बनाया और अपने आप को स्विमिंग क्लास में इनरोल कराया और वहाँ पे इंस्ट्रक्टर के माध्यम से वो स्विमिंग सीखना स्टार्ट कर दिए। जो इंस्ट्रक्टर था, वो बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स उनको स्विम करने का बताने लगा था कि किस तरीके से पानी के अंदर जाना है तो सांस छोड़ना है, किस तरीके से स्विमिंग करना है, किस तरीके से अपना बचाव करना है। बहुत सारे टिप्स उस इंस्ट्रक्टर ने बताया और उस चीज को उन्होंने काफी सप्ताह तक प्रैक्टिस में ला रखे थे और इसके वजह से वो फाइनली स्विमिंग सीख लिए। वो जब स्विमिंग पूल में थे तो जो स्विमिंग पूल के साइड का वॉल होता है उस पर किक करके वो स्विम किया करते थे और जो भी ट्रिक उनका इंस्ट्रक्टर बताया था उन सब ट्रिक्स को उस पूल में यूज करके वो फाइनली स्विमिंग करना स्टार्ट कर दिए। कुल मिला के ऑथर को अब स्विमिंग आता था, लेकिन फिर भी उनके मन में पानी का भय हमेशा बना रहता था और इस पानी के भय से हमेशा के लिए मुक्ति पाना ऐसा लग रहा था कि उनसे नहीं होगा, लेकिन वो डिसाइड करते हैं कि आखिर में वो पानी उनका क्या कर सकता है। ये सोचने के बाद एक बड़े से लेक में उन्होंने छलांग लगाया और छलांग लगाने के बाद उस पानी में उन्होंने तैरा, उस लेक का उन्होंने चक्कर लगाया। क्योंकि वो लेक बहुत गहरा भी था, लेकिन उनके मन के अंदर ये था कि हमें इस पानी के डर को अपने अंदर से निकाल देना है। जब वो उस गहरे से लेक में स्विम कर लिए तो उन्हें बहुत ज्यादा सरप्राइजिंग लगा वो चीज और उन्हें ये पता चल गया कि जब इतने बड़े लेक में वो स्विम कर सकते हैं तो फिर वो तो पानी पे विजय प्राप्त कर लिए हैं और ये सारी चीजें उनके अंदर कॉन्फिडेंस लाती है और फाइनली उनका फियर हमेशा के लिए चला जाता है। और यहाँ पे आपका ये कहानी समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.